नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं फैक शाला की विशेश प्रशिक्षन वीडियो सीरीज सोचो समझो फिर शेयर करो ब्रामक और फरजी सूचनाओं को रोपने का केंट्र बिंदू अलोचनात्मक नजरिया है अब सोच रहे होंगे कि आलोचनात्मक नजरिया क्या है आलोचनात्मक नजरिया यानि किसी जानकारी का सावधानी पूर्वक विशलेशन करना आलोचनात्मक नजरिया एक तरह की योग्यता है जानकारी का अलग-अलग दृष्टिकोन से विशलेशन करने की योग्यता मिलती जुलती अन्य जानकारियों का तुन नात्मक अध्यन करने की योग्यता अलोचनात्मक धंग से जानकारी का मुल्यंकन करने की योग्यता निश्पक्ष तोर पर निश्कर्ष निकालने की युग्यता किस जानकारी पर भरोसा करें और किस पर नहीं ये निर्णय लेने की युग्यता अब सवाल उठता है कि ये आलोचनात्मक नजरिया आपके किस प्रकार से मदद कर सकता है ये आपको सही जानकारी और भ्रामक जानकारी के भेद को समझने के लिए सशक्त करता है भ्रामक जानकारियों को पहचान लेने की क्षमता देता है जानकारी के अंदर की समगरी का मुल्यंकन करने में मदद करता है आपको एक जिम्मेदार नागरिक बनाता है जो भ्रामक और फर्जी जानकारियों को आगे फैलने से रोकते हैं आपको सबूतों के आधार पर अपने निर्णय लेने की ख्षमता देता है आप सोच रहे होंगे कि ये तो बड़े काम की चीज है लेकिन आलोचनात्मक नजरिये को कैसे अपनाएं और कैसे मजबूत करें तो हम बताते हैं पुर्वा ग्रहों की जाच करें देखें कि क्या आपके अंदर पुर्वा ग्रहों के आधार पर निर्णय लेने की प्रिवर्ति है सुतंतरता के साथ विचार करें आपके सामने जो कतानक पेश किया गया है उस पर सवाल करें और सुतंतर नजरिया अपनाएं जागरुप बने इस से आपको किसी जानकारी बारे सोच समझ कर वे अध्यन के बाद एक संतुलित नजरिया बनाने में मदद मिलेगी जागरुकता की कमीजे आप भ्रामक सूचनाओं के जाल में फस सकते हैं जल्दबाजी ना करें जब तक आप पुर्ण दया किसी जानकारी के बारे में निश्चिंत नहीं हैं तब तक उसे साज़ा करने की जल्दबाजी ना करें सांजा करने से पहले जानकारी की जांच परक की महनत करें याद रखें ब्रामक और फर्जी सूचनाओं से लड़ने के लिए आलोजनात्मक नजरिया आपका सबसे बड़ा हथियार है तो जाग रूक बनो, सोचो, समझो, फिर शेयर करो